आज है 18 जून 2023, दिन रविवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं उत्तर प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। Varanasi Cantt station पर मिलेगी तीन सितारा होटल की सुविधा, डोरमेट्री और रिटायरिंग कमरों का बदलेगा लुक। Varanasi Cantt station का डोरमेट्री और रिटायरिंग कमरों का संचालन आईआरसीटीसी करेगा। कार्यदायी संस्था इसे अपग्रेड कर तीन सितारा होटल्स की सुविधा से लैस करेगी। रेल प्रशासन की ओर से इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई। मुख्य क्षेत्रीय प्रबंधक अजीत सिन्हा के मुताबिक कैंट स्टेशन पर इकतीस बेड के तीन डोरमेट्री और नौ कमरों वाले रिटायरिंग कमरों की रिमॉडलिंग कराई जाएगी। CM Yogi 20 जून को आएंगे गोरखपुर, 2604 करोड़ रुपए के विकास कार्यों की देंगे सौगात। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गोरखपुर को 2604 करोड़ रुपए से अधिक लागत वाली 727 विकास परियोजनाओं की सौगात देंगे। वो दो हज़ार चार सौ सत्ताईस दशमलव छह तीन करोड़ रुपए के छह सौ बयानवे विकास कार्यों का शिलान्यास तथा एक सौ छिहत्तर दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए के पैंतीस विकास कार्यों का लोकार्पण करेंगे। विकास के इन कार्यों का शिलान्यास व लोकार्पण समारोह 20 जून को प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री के हाथों मिलने वाली सौगात में जल निगम के तहत गांव-गांव नल से पेयजल की परियोजनाएं सर्वाधिक हैं। Noida एयरपोर्ट मेट्रो पर नहीं बन सकी सहमति, अब रैपिड ट्रेन के लिए तलाशी जाएंगी संभावनाएं। Noida एयरपोर्ट और नई दिल्ली के बीच मेट्रो कॉरिडोर बनाने की योजना पर यमुना प्राधिकरण और उत्तर प्रदेश सरकार के अफसरों के बीच सहमति नहीं बन सकी। इसके बाद ये योजना ठंडे बस्ते में चली गई। अब Noida एयरपोर्ट को सराय काले खां तक रैपिड ट्रेन से जोड़ने की योजना पर कार्य किया जाएगा। इनकी व्यवहारिकता रिपोर्ट एनसीआरटीसी तैयार करेगा। मुख्यमंत्री योगी ने उद्यमी मित्रों को वितरित किए नियुक्ति पत्र, बोले निवेश व रोजगार हमारी प्राथमिकता। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को लखनऊ के लोक भवन में आयोजित कार्यक्रम में 102 उद्यमी मित्रों को नियुक्ति पत्र वितरित किए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि प्रदेश में निवेश और रोजगार हमारी डबल इंजन सरकार की पहली प्राथमिकता है। उन्होंने औद्योगिक विकास और खाद्य प्रसंस्करण नीति के अंतर्गत 232 करोड़ रुपए की प्रोत्साहन राशि देने का भी ऐलान किया। उन्होंने कहा कि हमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन के अनुरूप प्रदेश को देश की नंबर एक अर्थव्यवस्था बनाना है। जल्द जारी होंगे UP VDO भर्ती परीक्षा के एडमिट कार्ड। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बहुत जल्द ग्राम विकास अधिकारी और ग्राम पंचायत अधिकारी के उन्नीस सौ तिरपन पदों पर भर्ती के लिए पुनर्परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी करने वाला है। वीडियो एडमिट कार्ड जारी होने पर इसे यूपीएसएसएससी वेबसाइट यूपीएसएसएससी डॉट गॉव डॉट इन पर जाकर डाउनलोड किया जा सकेगा। परीक्षा छब्बीस व सत्ताईस जून को चार पालियों में होगी। परीक्षा में चौदह दशमलव दो सात लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। Noida में किराएदारों के लिए जरूरी खबर, अब प्रशासन लेगा दो फीसदी पैसा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से सटे Noida और ग्रेटर Noida में आप अगर किराए के घर में रहते हैं या रेंट पर घर देते हैं तो ये खबर आपके लिए है। जिला प्रशासन आपसे दो परसेंट स्टैम्प शुल्क वसूलेगा। हालांकि ये नियम पहले से ही लागू है, लेकिन अब जिला प्रशासन इसमें सख्ती बरतने वाला है। गौतम बुद्ध नगर एडीएम वित्त फाइनेंस वंदिता श्रीवास्तव ने बताया कि किस तरह से उनकी प्लानिंग है राजस्व में हो रहे घाटे को ठीक करने की।
कांवड़ यात्रा में कांवड़ियों का होगा पहचान पत्र, चार जुलाई से मेरठ में रूट डाइवर्ट। कांवड़ यात्रा में इस बार पहचान पत्र अनिवार्य होगा, डीजे प्रतिबंधित नहीं रहेगा, बल्कि पुलिस इसे नियंत्रित करेगी। यात्रा के दौरान कोई भी 12 फीट से ऊंची कांवड़ नहीं लाएगा। 4 जुलाई से दिल्ली देहरादून हाईवे पर रूट डाइवर्ट कर दिया जाएगा। 15 जुलाई को शिवरात्रि है। रूट डाइवर्जन के लिए अभी तक जो प्लान तैयार किया जा रहा है उसके अनुसार दिल्ली गाजियाबाद की तरफ से आने वाले भारी वाहनों को हापुड़ बाईपास से किठौर के रास्ते मुजफ्फरनगर भेजने की तैयारी है। दिसंबर 2023 तक नागर विमानन निदेशालय को सौंपा जाएगा रनवे, तय समय से पहले उड़ेंगे हवाई जहाज। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम काफी तेजी के साथ चल रहा है। मिली रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक करीब पैंसठ परसेंट काम हो चुका है, जिस पर सत्ताईस सौ करोड़ रुपए की लागत आई। बताया जा रहा है कि अब दिसंबर 2023 तक पहला रनवे बनाकर नागर विमानन निदेशालय को सौंप दिया जाएगा। ये जानकारी Yamuna Noida international airport private limited के सीईओ डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने दी। सीईओ डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने बताया कि Noida एयरपोर्ट का काम काफी तेजी के साथ चल रहा है। डीडीयू एडमिशन अलर्ट, अब इस तारीख तक कर सकेंगे अप्लाई। जुलाई के पहले हफ्ते में शुरू होंगे एंट्रेंस एग्जाम। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में स्नातक, परास्नातक और सेल्फ फाइनेंस कोर्स में प्रवेश के लिए अब छात्र छात्राएं 30 जून तक आवेदन कर सकेंगे। प्रवेश परीक्षा जुलाई के पहले हफ्ते में शुरू होगी। डीडीयू में प्रवेश के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 15 जून निर्धारित की गई। बताते चलें कि इन दिनों यूजी और पीजी की सेमेस्टर परीक्षाएं चल रही हैं। 25 जून तक कई बड़ी परीक्षाएं हैं। इस वजह से प्रवेश परीक्षाएं कराना बेहद चुनौतीपूर्ण रहेगा। एक सौ छप्पन साल पुराना ब्रिटिश हुकूमत का बैनामा होगा डिजिटलाइज्ड। ताला तालीम की नगरी अलीगढ़ का पहला बैनामा जल्द ही डिजिटलाइज्ड होगा। तहसील कोल के रिकॉर्ड रूम में रखा गया एक सौ छप्पन साल पुराने ब्रिटिश हुकूमत के बैनामों से जल्द ही धूल हटेगी। मंडल के चारों जिलों अलीगढ़, हाथरस, एटा, कासगंज के 10 लाख से ज्यादा बैनामों को स्कैन कर डिजिटलाइज्ड रिकॉर्ड के रूप में सुरक्षित रखा जाएगा। गोरखपुर से बिहार बंगाल तक बनेगा नया रेल रूट, पटना भी जुड़ेगा। गोरखपुर से बिहार बंगाल के लिए नया रेल रूट तीन साल में तैयार होने की उम्मीद है। ये रूट गोरखपुर को पटना से भी जोड़ेगा। ये संभव होगा सहजनवा दोहरीघाट रेल लाइन परियोजना पूरी होने के बाद। दोहरीघाट से आगे इंदारा तक ब्रॉड गेज और गाजीपुर में ताड़ीघाट पुल तैयार हो चुका है। इसके चालू होने के बाद देवरिया छपरा और नरकटियागंज रूट पर ट्रेन का दबाव कम हो जाएगा। 2016 में इक्यावन किलोमीटर लंबी ताड़ीघाट मऊ रेल परियोजना को हरी झंडी मिली। सत्रह सौ छियासठ करोड़ की इस परियोजना को दो चरणों में पूरा किया गया। CM Yogi का आदेश, जेलों में हो हाई सिक्योरिटी बैरक, सुधार का बने बेहतर केंद्र। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उच्च स्तरीय बैठक में कारागारों की स्थिति की समीक्षा करते हुए कारागार सुविधा की दिशा में महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कारागारों को सुधार गृह के रूप में स्थापित करने की जरूरत जताई और प्रदेश के नए प्रिजन एक्ट तैयार करने के निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने प्रदेश में जल्दी ओपन जेल स्थापित करने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्तमान में जेल अधिनियम अठारह सौ चौरानवे और कैदी अधिनियम उन्नीस सौ प्रचलित हैं।
बिपरजॉय को लेकर अलीगढ़ में भी अलर्ट जारी। आज रविवार को आंधी बरसात की संभावना। अरब सागर से उठे चक्रवाती तूफान बिपरजॉय को लेकर अलीगढ़ समेत पश्चिमी यूपी के जिलों में अलर्ट जारी कर दिया गया। मौसम विज्ञानियों ने अगले दो दिनों में बादलों की गर्जना के साथ ही बरसात और तेज धूल भरी आंधी आने की संभावना व्यक्त की। ऐसे में स्थानीय स्तर पर प्रशासन भी सतर्क है। ग्रेटर नोएडा के परी चौक से जेवर एयरपोर्ट तक चलेगी मोनोरेल, योगी सरकार ने लिया फैसला। जेवर एयरपोर्ट से परी चौक तक मोनोरेल चलाई जाएगी। इसकी विजिबिलिटी स्विस कंपनी से बनवाई जाएगी। दो महीने में ये रिपोर्ट तैयार होगी। इससे परी चौक से जेवर तक कम समय में पहुंचा जा सकेगा। लखनऊ में हुई बैठक में मोनोरेल चलाने पर फैसला लिया गया। सबसे पहले इसकी विजिबिलिटी रिपोर्ट बनवाने की बात कही गई। इसके लिए यमुना प्राधिकरण ने स्विस कंपनी इंटामिन का कार्य सौंपा। बैठक में तय किया गया कि एजेंसी दो माह में अपनी रिपोर्ट देगी। जेवर एयरपोर्ट से ग्रेटर नोएडा की दूरी करीब बत्तीस किलोमीटर है। यूपी में सात सालों में छात्र घटते और शिक्षक बढ़ते गए। यूपी में प्री प्राइमरी से हायर सेकेंडरी तक के छात्रों को लेकर बड़ा चौंकाने वाला तथ्य सामने आया। वर्ष 2015-16 के शैक्षणिक सत्र में प्रदेश में इन कक्षाओं के पंजीकृत कुल छात्रों की संख्या चार करोड़ चौरासी लाख बयासी हजार छह सौ इक्यासी थी। वर्ष 2021-22 में यह आंकड़ा चार करोड़ इकहत्तर लाख इक्यासी हजार चार सौ अड़तीस था, यानी बच्चों की संख्या तेरह लाख से अधिक घट गई। हालांकि कई साल गिरावट के बाद अब यह आंकड़ा ऊपर चढ़ रहा है। वहीं प्रदेश का छात्र शिक्षक अनुपात लगातार बेहतर हो रहा है। शिवपाल ने बिजली कटौती को लेकर बीजेपी को घेरा। यूपी की कमान संभालने के बाद बिजली व्यवस्था में सुधार जहां योगी आदित्यनाथ सरकार की प्राथमिकताओं में रहा, वहीं इस गर्मी प्रदेश में लड़खड़ाई बिजली सप्लाई ने विपक्ष के हाथों में एक बड़ा मुद्दा दे दिया। भीषण गर्मी के बीच दिन और रात में बिजली की आवाजाही और लो वोल्टेज की समस्या से लोग परेशान हैं और विपक्ष इस परेशानी को सरकार के खिलाफ नाराजगी में बदलने की कोशिशों में जुट गया। ताजा मामला समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता शिवपाल सिंह यादव ने बोला। 2024 के रण से पहले बीजेपी का मेगा प्लान, पश्चिमी यूपी के आधे जिला अध्यक्ष बदलेगी पार्टी। 2024 के रण से पहले भाजपा पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अपने उन्नीस जिलाध्यक्ष और महानगर अध्यक्षों में से आधे बदल देगी। पार्टी नेतृत्व ने इसका मन बना लिया है। स्थानीय नेता और कार्यकर्ताओं की रिपोर्ट के आधार पर नए जिलाध्यक्षों के नाम भी मोटे तौर पर तय हो गए हैं। पार्टी अभी महासंपर्क अभियान में लगी है। बीस जून के बाद पश्चिमी क्षेत्र प्रदेश के नेता समीक्षा बैठक कर नाम फाइनल कर देंगे। जुलाई के शुरुआती सप्ताह में नए जिलाध्यक्षों की घोषणा भी हो जाएगी। एमबीबीएस में एडमिशन को लेकर एनएमसी सख्त, अब ऐसे छात्रों की डिग्री नहीं होगी मान्य। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एमबीबीएस कॉलेजेस में एडमिशन को लेकर सख्त हो गया, जिसको लेकर आयोग ने एक नोटिस जारी किया, जिसमें संस्थानों से आग्रह किया गया कि वे किसी भी हाल में एमबीबीएस फर्स्ट ईयर में एक अगस्त या फिर तीस अगस्त तक एडमिशन दें और इसके लिए एक नियम भी बनाएं। साथ ही आयोग की तरफ से ये भी कहा गया कि तीस अगस्त के बाद एडमिशन पाने वाले अभ्यर्थियों की डिग्री मान्य बिल्कुल नहीं होगी।
Noida इंटरनेशनल एयरपोर्ट लगभग आधा बनकर तैयार, दिन रात चल रहा काम। Noida इंटरनेशनल एयरपोर्ट का सैंतालीस प्रतिशत निर्माण कार्य पूरा हो गया। लखनऊ में हुई Noida इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड की बोर्ड बैठक में एयरपोर्ट की प्रगति रिपोर्ट रखी गई। विकासकर्ता कंपनी निर्माण कार्य में अभी तक सत्ताईस सौ करोड़ रुपए खर्च कर चुकी है, जो निर्माण कीमत का तकरीबन पचास प्रतिशत है। इसके अलावा केंद्रीय विभागों को एयरपोर्ट पर कार्यालय के लिए जगह आवंटित हो गई है। जेवर में Noida इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के पहले चरण का निर्माण कार्य चल रहा है। दिल्ली में बीजेपी हाईकमान से मुलाकात कर सकते हैं ओपी राजभर, गठबंधन और सीट्स पर होगी चर्चा। सुबह सपा और बीजेपी के बीच गठबंधन की अटकल एक बार फिर से तेज होने लगी। सूत्रों की माने तो जल्द ही ओम प्रकाश राजभर की दिल्ली में बीजेपी नेतृत्व से मुलाकात हो सकती है। सुबह सपा प्रमुख बीजेपी के आला कमान के कुछ नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। इस मुलाकात के दौरान दोनों के बीच गठबंधन और सीट्स को लेकर मंथन होने की संभावना है। तकनीकी संस्थान प्रमुख की भर्ती, पीएचडी गाइड होना, शोध पत्र प्रकाशित होना अनिवार्य नहीं होगा। एआईसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्थानों में निदेशक और प्रधानाध्यापक पदों पर नियुक्ति के लिए आवेदन देने वालों के लिए संभवतः अब पीएचडी के शोधार्थियों को गाइड करना और अपना शोधन कार्य किसी प्रतिष्ठित पत्रिका में प्रकाशित करना अनिवार्य योग्यताओं की सूची में नहीं होगा। एक विशेषज्ञ पैनल के द्वारा नियुक्ति प्रक्रिया में बदलावों के संबंध में की गई सिफारिशों के आधार पर ऐसा संभव हो पाया। चीन ने खोया विकासशील देश का दर्जा, भारत पर मंडराया ये खतरा। अमेरिका ने चीन से विकासशील देश का दर्जा छीन लिया। इससे ड्रैगन में बौखलाहट है। ये इसलिए क्योंकि चीन अब सस्ते दर पर लोन नहीं लेगा। चीन डेवलपिंग कंट्री स्टेटस का गलत फायदा उठा रहा था। वो सस्ता लोन लेकर गरीब देशों को फंसाता था, मगर ड्रैगन से विकासशील देश का दर्जा हटाने के बाद वो ऐसा नहीं कर सकेगा। डेवलपिंग कंट्री स्टेटस लेकर चीन ने अमेरिका सहित दुनिया के कई देशों को अपना कर्जदार बनाया है। गोफर्स्ट की फ्लाइट रुकने से फॉरवर्ड एरिया में सेना के मूवमेंट पर असर। गोफर्स्ट एयरलाइंस की फ्लाइट रुकने से फॉरवर्ड एरिया में सेना के मूवमेंट पर असर पड़ा। आर्मी सूत्रों ने माना कि इसका असर हुआ। साथ ही ये भी कहा कि आर्मी ने मूवमेंट के वैकल्पिक तरीके ढूंढे ताकि मूवमेंट लगातार होता रहे। आर्मी अपने सैनिकों को छुट्टी पर भेजने या छुट्टी से वापस आने के लिए गोफर्स्ट की चार्टर सर्विस का इस्तेमाल करती थी। साथ ही इंडियन एयरफोर्स भी कोरियर सर्विस देता रहा। गोफर्स्ट की फ्लाइट रुकने के साथ ही एयरफोर्स की सर्विस भी पहले की तरह पूरी बहाल नहीं हो पाई, जिसका असर सेना के फॉरवर्ड एरिया में तैनात यूनिट्स पर पड़ने लगा है। प्रदेश में बिजली कटौती पर CM Yogi ने जताई नाराजगी, सभी जिलों में कंट्रोल रूम बनाने के निर्देश। CM Yogi ने uttar pradesh में बिजली कटौती पर नाराजगी जताते हुए कंट्रोल रूम बनाने के निर्देश दिए। सीएम ने ऊर्जा मंत्री, विद्युत निगम के चेयरमैन और अधिकारियों को तलब किया। ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने भीषण गर्मी और लू के दौरान प्रदेश में हो रही अप्रत्याशित विद्युत कटौती, ट्रिपिंग मरम्मत का बहाना बनाकर किए जा रहे अनुचित शटडाउन पर नाराजगी व्यक्त की। उन्होंने कहा कि किसी भी विपरीत परिस्थिति से निपटने के लिए पहले से ही पूरी तैयारी व मॉनिटरिंग के निर्देश दिए गए हैं, लेकिन विभाग के अधिकारियों पर इसका कोई असर नहीं पड़ता।
सोनांचल को नए रूप में विकसित करेगी सरकार, CM Yogi का ऐलान, करोड़ों की सौगात भी दी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सोनभद्र पहुंचे और सोनांचल को नए रूप में विकसित करने का ऐलान किया। कहा कि इसके लिए केंद्र व प्रदेश सरकार ने बेहतर कार्य योजना तैयार कराई। इसके साथ ही करोड़ों की सौगात दी। विद्यालयों को तकनीकी से जोड़ने के साथ युवाओं को रोजगार मुहैया कराया जाएगा। मुख्यमंत्री ने लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराने के लिए पीएचसी सीएचसी पर स्वास्थ्य एटीएम लगवाने का ऐलान किया। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।